bhagavadPuran kiya hai? भागवत पुराण को मुक्ति ग्रंथ कहा गया है। इसकी कथा सुनना और सुनाना दोनों ही मुक्तिदायिनी है और आत्मा को मुक्ति का मार्ग दिखाती है। उन्होंने बताया कि यदि कोई व्यक्ति किसी तीसरे व्यक्ति को कथा सुनने के लिए प्रेरित करता है तो पहले व्यक्ति को इस बात का भी पूरा फल मिलता है। भागवतम पढ़ने से क्या फायदा है? आध्यात्मिक ज्ञान। श्रीमद् भागवत पुराण में गहन आध्यात्मिक ज्ञान है जो पाठकों को जीवन के उद्देश्य, स्वयं की प्रकृति और सर्वोच्च अस्तित्व को समझने में मदद कर सकता है। इस ग्रंथ को एकाग्रचित होकर पढ़ने से पाठकों को इन अवधारणाओं की गहरी समझ हासिल करने में मदद मिल सकती है। भागवत पुराण क्यों महत्वपूर्ण है? भागवत पुराण वैष्णववाद का एक केंद्रीय पाठ है, एक हिंदू परंपरा जो विष्णु का सम्मान करती है। पाठ धर्म का एक रूप प्रस्तुत करता है जो वेदों के साथ प्रतिस्पर्धा करता है, जिसमें भक्ति अंततः आत्मज्ञान, मोक्ष मोक्ष और आनंद की ओर ले जाती है। श्रीमद् भागवत कथा कब करनी चाहिए? भागवत कथा एक पौराणिक कथा है जो हिंदू धर्म में बहुत महत्वपूर्ण है। इसे किसी भी समय कराया जा सकता है, लेकिन इसे विशेष तौर पर भगवान श्री कृष्ण जन्माष्टमी, नवरात्रि, दशहरा, दिवाली, होली जैसे अवसरों पर करना उपयुक्त माना जाता है। भगवत गीता घर में रखने से क्या होता है? हिंदू धर्म में भगवत गीता का विशेष महत्व है। यही कारण है कि अधिकांश घरों में भगवत गीता रखी जाती है। साथ ही मान्यता है कि जिस घर में गीता का नियमित पाठ किया जाता है, वहाँ सदैव खुशहाली बनी रहती है। क्या हम घर पर भागवत पुराण पढ़ सकते हैं? अपने घर में एक साफ, शांत जगह ढूंढें जहां आप बिना किसी परेशानी के भागवत पुराण पढ़ सकें। आप एक मोमबत्ती या धूप जलाना चाह सकते हैं और एक छोटी वेदी पर फूल या अन्य प्रसाद रखना चाह सकते हैं। आरंभ करने से पहले प्रार्थना करें। भगवान से प्रार्थना करने के लिए कुछ क्षण निकालें, उनके पवित्र वचन पढ़ते समय मार्गदर्शन और प्रेरणा मांगें। क्या मैं सोते समय भगवत गीता सुन सकता हूँ? आप सोते हुए बिस्तर पर भी गीता पढ़ सकते हैं। ऐसा करने में कोई पाप नहीं है, जहां तक यह है कि आप यह जानने के लिए पढ़ रहे हैं कि इसमें क्या है। लेकिन जब पारायण या परिपाठ का सवाल है, तो आपको पुस्तक की पवित्रता का सम्मान करने और उसका प्रतिसाद देने के लिए इसे पढ़ते समय उचित मुद्रा और उचित स्थान पर होना चाहिए। श्रीमद् भागवत कथा का मुख्य उद्देश्य क्या है? बाल्यावस्था से लेकर मृत्यु तक वह सांसारिक गतिविधियों में ही लिप्त होकर इस अमूल्य जीवन को नश्वर बना देता है। श्रीमद् भागवत ऐसी कथा है जो जीवन के उद्देश्य एवं दिशा को दर्शाती है। इसलिए जहां भी भागवत होती है, इसे सुनने मात्र से वहां का संपूर्ण क्षेत्र दुष्ट प्रवृत्तियों से खत्म होकर सकारात्मक ऊर्जा से सशक्त हो जाता है। भागवत में किसकी पूजा होती है? भागवत पुराण हिंदुओं के 18 पुराणों में से एक है। इसे श्रीमद् भागवतम या केवल भागवतम भी कहते हैं। इसका मुख्य वर्ण्य विषय भक्ति योग है, जिसमें कृष्ण को सभी देवों का देव या स्वयं भगवान के रूप में चित्रित किया गया है। इसके अतिरिक्त इस पुराण में रस भाव की भक्ति का निरूपण भी किया गया है।
रोज गीता पढ़ने से क्या होता है? गीता पढ़ने वाले व्यक्ति को सच और झूठ, ईश्वर और जीव का ज्ञान हो जाता है। उसे अच्छे और बुरे की समझ आ जाती है। गीता पढ़ने से व्यक्ति का आत्मबल बढ़ता है और व्यक्ति साहसी और निडर बनकर अपने कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ता है। रोजाना गीता पढ़ने से शरीर और दिमाग में सकारात्मक ऊर्जा विकसित होती है। भागवत पुराण किसने लिखा था? ऋषि व्यासदेव द्वारा लिखित इस पुस्तक में अठारह हजार श्लोक हैं, जिन्हें बारह सर्गों में प्रस्तुत किया गया है। ऐसा माना जाता है कि शुक महामुनि वेद व्यास के पुत्र ने राजा परीक्षित अर्जुन के पोते द्वारा किए गए सर्पयाग के दौरान भागवत पुराण सुनाया था। भगवत गीता को घर में कहाँ रखना चाहिए? यदि आप अपनी एकाग्रता में सुधार करना चाहते हैं और भगवत गीता सीखना चाहते हैं तो इसे घर के उत्तर पूर्व कोने में कहीं भी रखें, लेकिन यह साफ होना चाहिए। प्रतिदिन एक श्लोक पढ़ें और उसे उसी स्थान पर रखें। आप अपने अंदर बहुत सारे बदलाव देखेंगे। भागवत का पूरा अर्थ क्या है? उन्होंने कहा कि भागवत का अर्थ है भक्ति, ज्ञान, वैराग्य और तारण। भगवत गीता में कृष्ण ने क्या कहा था? भगवान कृष्ण ने कहा, आप उन लोगों के लिए शोक करते हैं जो शोक के योग्य नहीं हैं, और फिर भी ज्ञान की बातें कहते हैं। बुद्धिमान न तो जीवितों के लिए शोक करता है और न ही मृतकों के लिए। ऐसा कोई समय नहीं था जब ये राजा, आप या मैं अस्तित्व में नहीं थे, न ही भविष्य में हमारा अस्तित्व कभी खत्म होगा। भगवान श्री कृष्ण का कौन सा अंग नहीं चला था? भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत युद्ध के 36 साल बाद अपना देह त्याग दिया। जब पांडवों ने उनका अंतिम संस्कार किया तो श्री कृष्ण का पूरा शरीर तो अग्नि में समा गया, लेकिन उनका हृदय धड़क ही रहा था। बम के हृदय को अग्नि जला नहीं पाई। भगवत गीता भगवान के बारे में क्या कहती है? भगवान की उपनिषदिक अवधारणाओं को सारांशित करते हुए गीता प्रत्येक प्राणी के भीतर एक व्यक्तिगत स्व आत्मान और सर्वोच्च स्व ब्राह्मण के अस्तित्व को दर्शाती है। राजकुमार और उसके सारथी के बीच संवाद की व्याख्या मानव स्व और ईश्वर के बीच अमर संवाद के रूपक के रूप में की गई है। क्या कृष्ण पापों को क्षमा करते हैं? भगवान कृष्ण आपसे अवश्य प्रसन्न होंगे और वे आपके द्वारा किए गए सभी पापों को क्षमा कर देंगे और आपको शुद्ध कर देंगे। सभी धर्म कर्मों को त्याग कर मुझे ही अपना एकमात्र आश्रय समझो, मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा। क्या तुम शोक नहीं करते? श्री कृष्ण बड़े दयालु और दयालु हैं, वे तुम्हें अवश्य क्षमा कर देंगे, चिंता मत करो। हिंदू धर्म में छह पाप कौन से हैं? हिंदू धर्मशास्त्र में अरिषद्वर्ग या षड्रिपु, संस्कृत षड्रिपु, जिसका अर्थ है छह शत्रु, मन के छह शत्रु हैं, जो हैं काम, इच्छा, क्रोध क्रोध, लोभ, लालच, मत, मैं की भावना, मोह, लगाव और मात्सर्य पक्षपात, जिसके नकारात्मक लक्षण मनुष्य को मोक्ष प्राप्त करने से रोकते हैं।
क्या भगवद गीता मूर्ति पूजा के बारे में बात करती है? दो, भगवद गीता कहती है कि सच्चे मन से पूजा करो। यह मूर्ति पूजा आदि के बारे में कुछ नहीं कहता। भगवान कृष्ण को क्या नहीं चढ़ाना चाहिए? भगवान कृष्ण को भूलकर भी बासी या मुरझाए फूल न चढ़ाएँ। साथ ही श्री कृष्ण को अगस्त्य के फूल अर्पित न करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको पूजा का फल प्राप्त नहीं होगा। जन्माष्टमी पर तुलसी दल न तोड़े। गीता के अनुसार पाप क्या है? अधर्म करना और या अधर्म देखते हुए भी चुपचाप उसका मौन समर्थन करना ही पाप है। कृष्ण के अनुसार धर्म क्या है? कृष्ण के अनुसार धर्म एक कर्तव्य या धर्म है जो किसी के शरीर के बजाय उसकी आत्मा के लिए है। कृष्ण की शिक्षाओं के अनुसार बुरे कर्म कभी भी बख्शे नहीं जाते और धर्म ही एकमात्र ऐसी चीज है जिसे संरक्षित किया जा सकता है। वह कर्तव्य केवल ईश्वर से ही सीखा जाता है। कृष्ण आत्मा के बारे में और भी कई शिक्षाएँ देते हैं।